Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइस मैं एक और नई रीडिंग के साथ आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं, अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो आप सभी के लिए जो मैं रीडिंग लेकर आई हूँ टॉपिक है आपके पर्सन के दिल में क्या चल रहा है आपको लेकर राइट now. राइट नाउ आपके लिए कैसा फील कर रहे हैं, दिल से सोच क्या रहे हैं, तो जो भी रीडिंग में आएगा मैं आपको बताऊंगी। स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देखते हैं आपके पर्सन के दिल की फीलिंग्स क्या है आपके लिए, ठीक है। तो रीडिंग के एंड में कुछ मैसेजेस भी देख लेंगे आपके पर्सन की तरफ से और गाइडेंस भी लेंगे डिवाइन की तरफ से। स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को बता दूं, ये जनरल रीडिंग है, हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट करे, हो सकता है ना करे। So please keep an open mind. और टाइमलेस है ये रीडिंग, जब भी आप यहाँ तक पहुँचे आप देख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या आता है, क्या चल रहा है आपके पर्सन के दिल में आपको लेकर, दिल से क्या सोच रहे हैं। Creativity, okay, distorted masculine, what is happening, maturity, inner peace, worthiness, divine feminine. Hmm. The silver waterfall है बॉटम द डेक से। तो ये कुछ कार्ड्स आए हैं, मैं सोच रही हूँ कि इनकी सोल जर्नी से भी कुछ कार्ड्स ले लूँ, पहले ले लेते हैं, क्लियर पता चल जाएगा। सर्विस, सर्विस, बिजी है ये पर्सन, मुझे लग रहा था। ओके, पर्पस, हम्म, सेल्फ स्टीम अभी भी है, बहुत ज़्यादा है इस पर्सन में। ग्रोथ, वी हैव इंडिसीजन और करेज। चेंज का भी कार्ड है वैसे तो, एंड ग्रेटिट्यूड का भी है, बट मैं इन्हीं कार्ड्स पर फोकस करने वाली हूँ। चलिए मैं पहले अरेंज कर देती हूँ कार्ड्स ताकि आपको सारे कार्ड्स दिख जाएं। आई होप कि अभी सारे कार्ड्स दिख रहे हैं जी। तो देखिए क्या चल, चल क्या रहा है इस पर्सन के, अ, दिल में आपको लेकर। सबसे पहले तो मैं बता देती हूँ कि ये बिजी कहाँ है, बिकॉज डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन का कार्ड है, इसका मतलब कहीं ना कहीं फंसे हुए हैं किसी ना किसी चीज़ में, ये पर्सन अभी बिजी हैं। किस में है? सर्विस। मुझे लगता है आई, यहाँ पर लिखा है I feel good when I can help others, तो इसको अच्छा फील होता है जब ये दूसरों की हेल्प कर पाते हैं।
तो इसका मतलब है ये सर्विस कर रहे हैं, किसी तरह का सो, सोशल वर्क कर रहे हैं और इस वर्क में काम, मतलब इस इस काम को करके इसको अच्छा फील हो रहा है और ये सच में बिजी है इस टाइम, ये अपने पर्पस पे काम कर रहे हैं। देखो, जब भी मुझे ये पर्पस सर्विस वाले कार्ड दिखते हैं और स्पेशली जब ये डिवाइन फेमिनिन एंड मैस्कुलिन के कार्ड आते हैं तो मुझे लगता है कि यस, ये एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है। तो अभी जिस तरीके से गाइस, अगर आप एक ट्विन फ्लेम हैं किसी के, तो डेफिनेटली आप कोई ऐसा काम करने वाले हो जिसमें लोगों का भला होने वाला है, ठीक है। आप किसी को गाइड करने वाले हो या फिर कुछ ऐसी अपनी सर्विस प्रोवाइड करने वाले हो जिससे कि सच में लोगों का भला होगा, लोगों की हेल्प होगी, इससे आपकी भी ग्रोथ होगी, आपका सोल एक्सपेंशन होगा, एज वेल एज दूसरों की भी भलाई हो जाएगी। तो मुझे लगता है आपके पर, पर्सन अपना पर्पस जानने के लिए काफ़ी ज़्यादा काम कर रहे हैं। ये भी कुछ इस तरह का काम करने वाले हैं, अपने आप को ऐसे काम में इन्वॉल्व करने वाले हैं जहाँ पर इसको इसका पर्पस मिले। और पता है ये बहुत अच्छी बात है अगर ऐसा होने वाला है, क्योंकि अगर आप दोनों ही अपने अपने पर्पस पे काम करोगे तो वो दिन दूर नहीं है जब आप दोनों सेम पेज पर खड़े मिलोगे एक दूसरे को, ठीक है। तो अगर ये पर्सन अप, अपने पर्पस पे काम कर रहे हैं, I know what I am here to do, अगर इसको ये बात पता लग गई है ये क्यों आया है अर्थ पर, किस लिए आया है, क्या करने आया है, तो इससे अच्छी बात कोई नहीं हो सकती। और फिर अगर ये उसमें अपनी सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं तो ये तो बहुत ही बहुत ही अच्छी बात है। फिलहाल इस पर्सन के अंदर सेल्फ स्टीम इश्यूज़ हैं, अभी भी ये पर्सन कुछ बातें अपने अंदर लेकर बैठे हुए हैं, ये धीरे धीरे हील होंगी चीज़ें। इसके अंदर करेज है, इसके ये अपनी लाइफ में ग्रोथ लेकर आ सकते हैं, लेकिन ये अभी तक भी कुछ चीज़ों को लेकर डिसीजन नहीं ले पाए हैं कि इन्हें करना क्या है एग्जैक्टली। दैट्स वाई ये डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन की एनर्जी में है। बट इट्स ओके, क्योंकि डे बाय डे ये कुछ ना कुछ क्रिएटिव कर रहे हैं, अपने पीस को पाने के लिए पूरी पूरी कोशिश कर रहे हैं, मेच्योर हो रहे हैं डे बाय डे, ठीक है। तो ये एक ये इस पर्सन की ग्रोथ मुझे दिख रही है। अब ये स्लो है फास्ट है, डिपेंड करता है पर्सन पे और वो किस तरह के बैकग्राउंड उसका है, कितने स्ट्रगल, ऑब्स्टिकल्स, चैलेंजेस उसके पाथ में हैं। ये बहुत ये सारे फैक्टर्स हमें देखने पड़ते हैं, ठीक है। हम किसी को जज नहीं कर सकते कि ये पर्सन स्लो जा रहा है या ये पर, ये पर्सन बहुत जल्दी से चीज़ों को अचीव कर लेता है। हर किसी की लाइफ अलग है, हर किसी का पर्पस अलग है। सो हम नहीं कह सकते किसी को भी, ठीक है, कि कोई फास्ट है या स्लो है। बट येस, इंसान काम कर रहा है, हार्डवर्क कर रहा है, ये मैटर करता है। आपके लिए इसके दिल में बहुत ही बहुत ही प्यार है, ठीक है, ट्रू फीलिंग्स हैं। इवन ये आपको अपनी डिवाइन फेमिनिन मानते हैं, आप इसके लिए वर्थ ही हैं, आप इसके लिए एक ऐसे पर्सन हैं जो कहीं नहीं मिल सकता इसको, चाहे दिया लेके ढूंढ ले कहीं भी, ठीक है, नहीं मिल सकता आप जैसा पर्सन, क्योंकि आपसे इसकी वाइब मैच होती है, ठीक है, एक बॉन्डिंग फील होती है। ये हर किसी के साथ फील नहीं हो सकती, भले ये आपको लेकर अभी तक भी शायद डिसाइड नहीं कर पाए हैं, डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, लेकर आ पाए हैं, बट स्टिल ये आपको भूले भी नहीं हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है जो इस रीडिंग में निकल कर आई है। ये अपने पीस पर काम कर रहे हैं, अपनी लाइफ को ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं, सर्विस कर रहे हैं, पर्पस पे काम कर रहे हैं। डिवाइन मुझे इस पर्सन के साथ खड़े हुए दिख रहे हैं। आपको ये सच में बहुत ज़्यादा वर्थ थी और अपनी दिल के बहुत क्लोज मानते हैं। आप दोनों मुझे क्रिएटिव पर्सन लग रहे हो, आप दोनों बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक हैं, अपने फ्यूचर पर काम कर रहे हैं, चैलेंजेस को एक्सेप्ट कर लेते हो, तो आप दोनों में करेज है, एक में नहीं है, दोनों में ही है। चेंज लेकर आने की कोशिश कर रहे हो, ये ग्रैटिट्यूड लेकर आने की कोशिश कर रहे हो अपनी अपनी लाइफ में। सो, ये अच्छी बात है कि चीज़ें इतना ज़्यादा you know what, इतना ज़्यादा मतलब एक तरीके से पैटर्न में नहीं है, बहुत ज़्यादा सिचुएशन एक तरीके से मेसी है और नहीं समझ में आ रहा क्या करें, बट स्टिल रास्ता खोजने की कोशिश करना और करेज रखना ये बहुत बड़ी बात है। और मैं आप दोनों को ही यहाँ पर बोलूँगी कि आप दोनों अच्छा कर रहे हो। आपके पर्सन, जैसे आप अपने पर्सन को नहीं भूले हैं, ऐसे ही आपके पर्सन आपको नहीं भूल पा रहे हैं। बस ये अपने आप को थोड़ा बेबस सा फील करते हैं कि सब कुछ सामने है, पता है सामने वाला पर्सन कितना अच्छा है, लेकिन फिर भी मैं कमिट नहीं कर पा रहा हूँ या कर पा रही हूँ और अपने दिल की बात नहीं बोल पा रहा हूँ, चीज़ें अजीब हो रही हैं, ठीक है। कभी-कभी तो ऐसा भी फील होता है कि ये क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है, सब कुछ छोड़ छाड़ के भाग जाओ, दूर चले जाओ, लेकिन नहीं, अपने पर्पस से कैसे भागोगे, ये तो करना ही पड़ेगा। तो बस वही है कि ये थोड़ा सा टफ टाइम है और it's okay. अब टफ टाइम के बाद ही कहते हैं ना, बुरे दिन देखने के बाद अच्छे दिन भी आते हैं, तो वही वाली कहानी है यहाँ पर। तो भरोसा रखो अपने प्यार पर, अपने गॉड पर और अपनी टाइमिंग पर कि सब कुछ टाइम के अकॉर्डिंग आपकी लाइफ में आ जाएगा। सबसे अच्छी बात यह है कि ये पर्सन आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, आपसे प्यार करते हैं, आपको वर्थ ही मानते हैं। ये तीन कीवर्ड्स यहाँ पर बहुत अच्छे दिखे हैं मुझे और जिनको देखकर मुझे अच्छा लगा है कि एटलीस्ट चलो उसके दिल में रिस्पेक्ट है, प्यार है आपके लिए। देखो डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, आए ना आए, बात करें ना करें, प्रॉब्लम यही है। ये कंफ्यूजन तब तक दूर नहीं होगी जब तक ये सेटल नहीं हो जाएंगे। देखो गाइज, इस पर्सन को कोसना मत कि ये इतना टाइम क्यों लगा रहा है, किस लिए लगा रहा है। यहाँ पर आप ये देखिए कि आ, क्या आप भी सेटल हो गए हैं, तब तो आप इस पर्सन को आप कुछ भी कह लो, अगर आप सेटल हैं तो। और I am damn sure कि आप सेटल नहीं हैं, आपको भी टाइम चाहिए, आपको भी कुछ चीज़ें अचीव करनी है।
तो डिले तो दोनों की तरफ से हो रहा है, एक की तरफ से नहीं हो रहा है। आप इस पर्सन को प्यार करते हो, इसके लिए अच्छी फीलिंग्स हैं, लेकिन आप कह ही नहीं पा रहे हो अपने दिल दिल की बातें। क्यों? क्योंकि एक तो डिवाइन टाइमिंग नहीं आई है, दूसरा है कि अभी तक आपके गोल्स अचीव नहीं हुए हैं, तो सेम कंडीशन सामने वाले की भी है। खुद को रख कर देखो उस पर्सन की जगह और फिर देखो कि आप क्या करोगे। और पहली बात तो आप भी अभी मुझे कंप्लीट दिख नहीं रहे हो, आप दोनों को इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, तभी ये कंफ्यूजन दूर होगी। जजमेंट तो होना है गाइज आप दोनों की लाइफ में। फिलहाल आप पर्पस पे काम करते रहिए, यही आता है रीडिंग में most of the time. Page of wands, बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस रखना है, ऑप्टिमिस्टिक रहना है, अपने पेंटिकल्स पर काम करना है आपको, ये चीज़ें आपको करनी है। I know कि एक आइसोलेटेड लाइफ में हो, परेशान हो, तंग भी आ गए हो अपनी ज़िंदगी से, बट जीना तो पड़ेगा, स्टिल आपको जीना पड़ेगा, वर्क करना पड़ेगा गाइस। आपको थोड़ा सा और इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, तभी ये विक्ट्री सक्सेस आएगी आपकी लाइफ में। अभी कुछ ना कुछ पैटर्न ठीक नहीं है लाइफ के, आप दोनों की ही लाइफ में बोलूँगी मैं, एक की लाइफ में नहीं बोलूँगी, बिकॉज डिवाइन आपको वेट करा रही है क्योंकि आप भी कुछ ना कुछ कमी कर रहे हो, या फिर गाइस कमी क्या, देखो जब तक ठीक से सीखोगे नहीं, जानोगे नहीं, तो फिर आगे कैसे बढ़ोगे। तो जो भी है अब फोकस बढ़ाओ, मैक्सिमम फोकस अपना लगाओ और आप कर सकते हो अपनी चीज़ों को अचीव। और इस पर्सन को भी अगर आप अच्छा करते हो तो इस पर्सन को भी एक अच्छा मोटिवेशन मिलेगा और ये पर्सन भी अपनी लाइफ में अच्छा कर सकते हैं। आप दोनों एक दूसरे से प्यार करते हो, एक दूसरे को जान चुके हो कि यस डिवाइन काउंटर पार्ट हो एक दूसरे के, पर कह नहीं पा रहे हो क्योंकि कुछ ना कुछ कमियों की वजह से और डिवाइन टाइमिंग की वजह से। बट ये सब चीज़ें एक ना एक दिन सॉल्व हो जाएगी और सब कुछ अच्छा हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब मैं आपके लिए एडवाइस ले लेती हूँ और फिर डिवाइन की वो आपके पर्सन की तरफ से मैसेजेस पता करेंगे। मेडिटेट एंड कॉन्टम्पलेट, थोड़ा सा ध्यान मग्न तो लगाना ही पड़ेगा आप लोगों को। यू आर गुड इनफ, आप गुड इनफ हैं, आप अच्छा कर सकते हैं, अपनी वर्थ पहचानने की कोशिश कीजिए बस। Nothing is yet set in stone, कुछ भी पत्थर पर नहीं लिखा है, चीज़ें चेंज हो सकती है। हीलिंग का टाइम है, खुद को हील करें मैक्सिमम लेवल पर, ठीक है। चलिए अब मैसेज देखते हैं। ये मैसेजेस गिर गए हैं तो मैं इनको अब ले लूँगी, ठीक है, और भी ले लेते हैं। ओके, बहुत कुछ कहना है इस पर्सन को सच में।
ओके, अब तो बहुत सारे आ गए हैं, अभी इनको देख लेते हैं। I am starting with a fresh job career. हो सकता है इसकी अभी अभी कोई नई जॉब लगी है या फिर इसका प्रमोशन हुआ है maybe. I need to know you, I miss you, I miss you so bad. ये बहुत मिस कर रहे हैं आपको। Babe, I love you, I love every moment spend with you, your love has touched my heart. बहुत ज़्यादा ये आपसे प्यार करते हैं, ठीक है। और ये आ, ये कह रहे हैं I love every moment spend with you. जितने भी इसने पल आपके साथ गुजारे हैं इसको वो पसंद है, उससे प्यार है इन्हें, और आपके प्यार ने इसके दिल को छुआ है। The past is the past, let it go. कह रहे हैं पास्ट पास्ट था, भूल जाओ। I have an offer for you. एक ऑफर है इसके पास आपके लिए जो ये आपको देंगे। You make me feel special and I love that feeling. I start missing you the moment you leave. <laughs> There is no obstacle I wouldn't face for our love. Hmm. I'll do better. अच्छा तो करेंगे ही गाइज ये। Don't go anywhere, I'm coming back. I'm thinking of you. Divine timing is working for us. Definitely guys, divine timing तो रोल प्ले कर रही है यहाँ पर। I miss looking into your eyes. Wow, आपकी आँखों में देखना ये मिस कर रहे हैं। I miss looking into your eyes. I can't wait for the day I can call you my wife. Wow. I want to tell you that I will share all your worries, wipe your tears, take care of your heart, and I will love you all my life. This is beautiful message. Yes guys, ये थोड़ा सा अपने वर्क में बिजी हैं। ये तब तक आपको आपको नहीं बोलेंगे जब तक सारी प्रॉब्लम्स ख़त्म नहीं हो जाती, तब तक ये आपको वेट करेंगे। अगर आपको लगता है इस पर्सन का वेट करना ठीक है तो आप कर लो, अदरवाइज़ किसने कहा है वेट करने के लिए, फिर वो करो जो आपका दिल कहता है। लेकिन अगर आपका दिल कहता है वेट करना है, लगता है यही है वो पर्सन, वन एंड ओनली है, तो फिर आप वेट कर सकते हो। It's all up to you, ठीक है। So guys, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई है तो कमेंट सेक्शन में बताना। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।